गुण बॉर्निंग माई दियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू इर लेर्निंग क्लास अफ संस्क्रीत अफ क्लास फाइब तो बच्चों, आज हम सब संस्क्रीत का पार्थ आठ रपुंसक लिंग शब्दा त्री वचनेशू पढ़ेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्थ रपुंसक लिंग शब्दा त्री वचनेशू जी शब्दों के द्वारा ना इस्त्री और ना पूरुष जाती का भूर होता है उसे रपुंसक लिंग कहते हैं तो आओ बच्चो आज हम लोग ऐसे ही कुछ नपूसक लिंग शब्दों को तीनों वचन में कैसे लिखते हैं वो देखेंगे जैसे पुस्टक तो पुस्तक को एक वचन में लिखेंगे पुस्तकम, दुए वचन में पुस्तके और उसके बाद बहु वचन में पुस्तकानी जैसे छत्रम, छत्रे, छत्रानी ऐसे पुष्प को एक वचन में पुष्पंग, दुए वचन में पुष्पे और बहु वचन में पुष्पानी लिखेंगे जैसे पुस्तकम, एक पुस्तक, पुस्तके, दो पुस्तके, पुस्तकानी, बहुत से पुस्तके, छत्रम, एक छाता, छत्रे, दो छाते, शत्रानी, बहुत से छाते, पुश्पम, एक फूल, पुश्पे, दो फूल, और पुश्पानी, बहुत से फूल. और अब हम सब इस पार्ट का बुक वर्क करेंगे पहला प्रश्न है निम्न लिखता ना, शब्दा ना, संस्कृतम लिखता अब नीचे लिखे शब्दों को संस्कृत में लिखना है क है दो फूल, दो फूल को संस्कृत में लिखेंगे पुष्पे, खा लिखेंगे, एक आम, आम्रम, गह, बहुत से पहिये, शक्रानी, गह, दो गेंदे, किंदुके, अंग, एक फूल, पुष्पम, अच्च, बहुत से पुस्तके, पुस्तकानी, अगला प्रश्ण है, निम्न लिखिता नाम, शब्दा नाम, वचनम लिखता, मतलब निम्न लिखित शब्दों के वचन लिखना है, को में लिखा है, पुष्पम, पुष्पम एक वचन है, खा, चक्रे, दुई वचन, गह, चक्रानी, बहु वचन, घह, कंदुकम, एक वचन, अंग पुस्त के दुई वचन और च पुषपानी बहुवचन अगला प्रश्न है निमने लिखित पदानी बहुवचने परिवर्थियत अतलब निमने लिखित पदो को बहुवचन में बदलो क छत्रे और इसका बहुवचन होगा छत्रानी ख चक्रम इसका बहुवचन चक्रानी ग कंदुकिये कंदुकानी अंग पुस्तकम पुस्तकानी और लास्ट है आम्रम अम्रानी अगला प्रश्न है निमने लिखित रिक्त स्थानानी उचित पदय पुर्यत तो निम्नलिकित रिक्त थान को उचित शब्द से भरना है जैसे एक वचन दुई वचन अब बहु वचन लिखा हुआ है इसमें से कहीं कहीं कोई शब्द चुटे हुए हैं उनको सही लिखना है तो को है फलम दुई वचन में भरना है फले फलाने खा एक वचन में होगा कंद और अंतिम प्रश्न है चित्र नाम नामानी संस्क्रित भासाया लिखता मतद चित्रों के नाम संस्क्रित में लिखना है जैसे यहाँ दो फूल दिख रहे हैं इसका संस्कृत होगा पुषपे, बहुत सारे चाते, चातरानी, दो पुस्तक, पुस्तके, बहुत सारे पुस्तक, पुस्तकानी, एक चाता, चात्रम और एक फूल पुषपम आशाय इस पार्ट को आप अच्छे से समझ चुके होंगे और आपका homework होगा कि जितने भी book work है अपने copy में complete करेंगे Thank you